हेलो फ्रेंट्स एक लंबे समय अंतराल के बाद में लेकी आई हो फिर से आपके लिए एक इंपोर्टन टॉपिक जो आज टॉपिक हम पढ़ने वाले हैं यह बहुत इंपोर्टन है क्योंकि ऐसा कोई टीचिंग एक्जाम नहीं है जिसमें यह टॉपिक ना आता हो चाहे आप देर ना करते हुए शुरू करते हैं अपने आज के लेक्षर को मैं मैं मन्जीत को और स्वागत है आपका अपने यूटूब चैनल जिसका नाम है Help Yourself तो आज हम पढ़ने वाले हैं attention तो लक्षर को शुरू करने से पहले आपसे एक request है अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सिब्स्राइब करना ना भूले और वीडियो को लाइक जरूर करें तो आज हम पढ़ने वाले हैं attention के बारे में अटेंशन हमारी normal language भी हम क्या कह देते हैं किसी चीज को देखना किसी चीज की तरफ देखना लंबे समयता कि या फिर जो आपको पसंद आती है ऐसी चीज को देखते रहना फिर हम कहाते कि हमारा ध्यान इसकी तरफ है और कई बार हम normal language ये भी कह देते हैं कि हमारा constitution ही attention होता है attention को हिंदी में कहा जाता है ध्यान क्या कहा जाता है हिंदी में इसे कहा जाता है ध्यान तो ध्यान क्या होता है कई बार हम कहते हैं कि हमारा पढ़ाई में ध्यान नहीं लग रहा हमारा consultation नहीं बन रहा दोनों ही word हम use करते हैं में हैं इंगलिश में कहा दिते हैं हमारा श्ब만 यह होता हैं तो यहां पर देखिए आपको दिखाया गया है Stimulus generally attention is the ability to actively process specific stimulus in the environment while turning out other details तो यहाँ पर देखिए कहा जाता है कि आपके environment यानि कि आपके चारो तरफ जो भी चीजे हैं उन में से आपका सब के उपर ध्यान नहीं जाता है कुछी चीजों के उपर ध्यान जाता है कैसे जाता है कि हम देखो यहाँ पर बात करें स्टूमलेस के बारे में स्टूमली और स्टूमलेस दोवड़ दिये गए हैं तो पहले मैं आपको बता दूँ कि स्टूमलेस क्या होता है आपके एनवारिमेंट ऐसे बहुत सी चीजे होती हैं जैसे कि आपके आसपास पैन रखा होगा चेर रखी होंगी आपके रूम में आपके रूम में बलब है आपके रूम में टूब लाइट है स्टूमलेस होते हैं स्टूमलेस में सिर्फ अबजेक्ट ही नहीं होते हैं परसन को भी हमने इंक्लूड करते हैं मतलब हमारे आसपास कुछ भी होता है वो कहलाता है स्टूमलेस तो किसी स्टूमलेस को देखते रहना क्या होता है अटेंशन होता है और वो अटेंशन हम कब पे करते हैं कब हम दे लेते हैं और फिर हम उनके प्रतिया उनके रिगार्डिंग उनके लिए हम फिर क्या करते हैं रिस्पोंस करते हैं तो जब हम किसी स्टूमलेस के द्वारा या किसी स्टूमलिस को दे कर हम कुछ ना कुछ प्रतिक्रिया करते हैं, कुछ ना कुछ रिस्पॉंस देती हैं, तो वो क्या कहलाता है? अटेंशन कहलाता है, तो इस selective process को ही psychology में अटेंशन कहा जाता है, तो यहाँ पर देखिए आपको तीन फूल, तीन फ्लावर काफी सुंदर सुंदर से दिखाई दे रहे हैं, अपने आप में ये तीनों की तीनों बहुत ही सुंदर हैं, लेकिर अगर मैं कहूं कि आपको इन त हमारा ध्यान किस पर जाता है, तो अपकोस आप कहेंगे कि वाइट के उपर हमारा ध्यान पहले गया, क्यों गया, इसके बारे में देखे या हम देखते हैं, कि जो बाकी दो फूल हैं हमारे पास में, वो कैसे कलर के हैं, उनमें कॉमन चीज़ी क्या हो गई, एक तो वो देख लेते हैं, ताकि अच्छे से हमें और समझ में आ जाए कि अटेंशन क्या होता है, यहाँ पर देखिए, मैटलीन ने कोगनेशन बुक में कहा है, 1983 में पेज नमबर 109, यहाँ पर कहते हैं, मैटलीन जी, कि अटेंशन इस कंसलेटेशन ओफ मेंटल, यहाँ पर यहाँ मेंटल एक्टिविटी, क्या आएगा, मेंटल एक्टिविटी, कंसलेशन के जगह पर यहाँ पर आएगा, एक्टिविटी, यानि कि मैटलीन कहते हैं कि अटेंशन एक कंसलेटेशन ओफ मेंटल एक्टिविटी है, जब आप किसी चीज पर कॉंशियस होकर ध्यान के इंदृ करते हैं, हमनी mental activity यूज करते हैं, तो उसे कहते हैं attention, तो फिर हम आगे देखते हैं कि attention क्या होता है, attention is the term given to perceptual process that select certain inputs for inclusion in our conscious experience or awareness at any given time, तो यहां पर देखे हम बात करते हैं, कि हमें जब किसी चीज पर हम ध्यान देते हैं, तो उसके बारे में हमें बहुत से चीज़े perceive होती हैं, और उसके base पर हमें क्या हो जाता है, conscious experience हो जाता है, जैसे कि हमने अभी ये तीन flower देखे थे सुंदर सुंदर से, तो हमारा ध्यान कि किसी चीज पर attention देते हो, तो आपको conceptual, जब conceptual उसके बारे में पता चलता है, कि क्या concept हो उसके बारे में, या फिर हम कह सकते हैं, कि हम उसके बार में कुछ information perceive कर पाते हैं, जिससे हमें conscious experience होते हैं, और हमें अपने आप से awareness हो जाती है, कि हम क्या चीज देख रही है, या फिर इसको देखने से हमें क्या पता चलता है, अब हम attention को और अच्छे से समझने के लिए देख लेते हैं, कि इसकी characteristic क्या-क्या होती है, तो सबसे पहले यहां पर characteristic है हमारी selective mental process, ये point कहता है, कि जो हमारा attention होता है, वो selective होता है, और जब हम किसी चीज को select करते हैं, तो इससे हमार mental activity होती है, यानि कि किसी चीज को select करते हैं, तो वो एक तरह से mental process हो जाता है, ये attention की एक main characteristic है, तो कैसे होता है selective, अब देखिए, environment में बहुत से stimulus हैं, बहुत सी चीज़े हैं, लेकिन कुछ पे ही हमारा ध्यान जाता है, सबी stimulus पर ध्यान ना देते हुए, उन में से हम अपनी desire, need, or, stimulus की अपनी specific characteristic के base पर कुछ stimulus को select करते हैं, और उन ही पे हम अपना ध्यान देते हैं, जैसे कि example हम देख लेते हैं, कि जब एक teacher speech दे रही है, तो हम क्या करते हैं, कि उसकी voice कैसी जा रही है, और उसके face के expression क्या है, तो हम उस पे ध्यान देते हैं, कभी हम उसकी voice पे ध् 抗्री कर रही है, कभी डाउन कर रही है, तो हम उस पे ध्यान देते कि आखिर क्या कहा teacher ने, और जैसे speech कि देते जाते हैं, तो एपने expression चेंज करती है, according to speech, तो हमारा ध्यान किस पे चला जाता है? हमारा ध्यान चला जाता है face के ऊपर, तो ऐसे हम कहते हैं, कि selective कैसे हो जाता है यह selective हो जाता है हमारी नीड और डिजायर नीड और डिजायर और एक स्टूमलेस की specific characteristic, physical characteristic की अधार पर हम क्या करते हैं स्टूमलेस को select कर लेते हैं रूसी पर हमारा ध्यान जाता है जैसे कि आपको माल लिजे स्टूमलेस कीशा नीडकर बहुत लोड़ा से चाहे हैं तो आपको ज्यूहाइन का पर जाएगा जहां पर इस पर गारा क 기대 कोरें पार est attendant क्यूंब सरम हमने मजता हैं जैसे से आपको को ऐड़ार देखता है कोई ओड़ो दिखाई देती जहां से आपको पानी मिल सकता है तो आपका ध्यान वही होता है जैसे कोई शोप आती है पानी की तो आप कहते है रोको मिरको पानी पीना है तो आपको उस टाइम पर आपकी नीड क्या थी पानी की थी और आपकी इच्छा थी, आपकी डिजायर थी कि आपको पानी ही पीना है तो आपने सिर्फ और सिर्फ पानी मिल सकता है ऐसी शोप को ही अटेंशन में रखा बाकियों को आपने अलग कर दिया फिर आपने और कोई शोप नहीं देखी, खाना कहां मिल आपने नहीं देखा आपने क्या देखा कि मुझे पानी कहां मिल सकता है तो यह हो जाता है एक तरह से selective mental process यानि कि हम किसको select करते हैं, हम उन्हें select करते हैं जो हमारी desire, need और externalist की अपनी characteristic, physical characteristic होती है जैसे कि अभी अभी हमने उपर देखे थे, यह तीन फूल देखे थे तो इन तीनों में से हमारा ध्यान गया था, white वाले फूल पर तो यह white वाले फूल के अपनी characteristic थे, कि इसका color unique था और यह सुन्दर attractive दिख रहा है, इसलिए हमारा ध्यान इसके उपर गया तो इसलिए हमारा यह point बिल्कुल ही clear हो गया है, कि attention क्या होता है, selective होता है next point हमारा यहाँ पे है, अच्छा इससे पहले हम बात कर लेते हैं, जो हमारा यह point है कि selective होता है, तो इसको proof करने के लिए, दो ऐसे theory की गई है, जिनका नाम है एक तो filter theory और एक है processing capacity theory जो filter theory है, उसमें कहा गया है, कि हम उन चीजों को select करते हैं, जो अपने physical characteristic के based पर होते हैं उन stimulus को हम select करते हैं, जैसे कि कोई चीज नहीं हो, जैसे कि कोई चीज बार बार आ रही हो या फिर किसी में बहुत ज़्यादा movement हो रही हो, तो उस पे हमारा ध्यान बहुत जल्डी जाता है फिर दूसरी ये जो filter theory है, इसके ने ये थी, broadband के द्वारा दी गई थी सेकेंड हम थी की बात करी है processing capacity theory, ये किया कहती है, ये theory कहती है कि हमें एक stimulus, ये बहुत सारी stimulus होते हैं, तो हम बहुत सारी stimulus बूझे हैं, कुछ ही select कर पाते हैं क्यूँकि हमारी attention की जो limitation होती है, जो capacity होती है, बहुत ही limited होती है यानि कि हम बहुत सारी चीजों पर एक साथ ध्यान नहीं दे पाते हम कुछ ही selective चीजों को ध्यान देख पाते हैं क्योंकि हमारी capacity limited होती है नेक्स्ट यहां पर point है limited span और range तो यहां पर इसका मतलब यह होता है कि जब हम किसी भी चीज़ पर ध्यान गेंद्रिद कर पाते हैं और कितने चीज़ों पर ध्यान गेंद्रिद कर पाते हैं इसके range क्या होती है इसके लिए भी एक experiment किया गया और इस experiment पे एक tool का use हुआ जैसे कहा जाता है टैचिस्टो स्कोप मैं लिख देती हूँ कि क्या नाम है उसका टैचिस्टो स्कोप यह एक ऐसा tool है जिसका इस experiment में use किया गया इसमें क्या किया गया कुछ dot वाले card या letter वाले card त्यार किये गए और इस tool में वो card को लगा दिया गया और एक subject को एक इनसान को, एक person को वह है dot वाला या letter वाला card 200 millisecond के लिए दिखाया गया यहां पर देखे second कहा गया है 200 millisecond के लिए कहां गया है फूरे second भी नहीं कहा गया है तो इतने देर के दिखाया गया और उसुसे पूछा गया साथ डोट देखे गए तो इसके लिए इसकी रेंज डिसाइड हो जाती है सेवन प्लस माइनस चू यानि कि हम मिनिम्मम कितने देख पाएंगे सेवन और मैक्सिमम नाइन तो यहां पर यह बात कहीगी है कि इसकी स्पैन अफ अटेंशन हो जाती है सेवन टू नाइन रेंज तो इसके बाद हम बात करते हैं इट इन्वर्स बोडिली अजस्मेंट तो इस पॉइंट का कहने का मतलब यह है कि जब आपका किसी चीज पर ध्यान होता है तो आप क्या करते हैं नॉर्मली कि आपके बोडी में चेंजिज भी आते हैं आपका जो बोडी अजस्ट है सब्सक्राइं दे रही है तो जब आपकी टीचर सेप्टे रही है तो Cel उसके और थे दान डाय जाता है तो आप दाय की तरफ मौव करते हो जब काके दूसरी तरफ जाता है तो वहां भी आप मूव करते हो और जब आपका टीचर क्लास में पीछे की तरफ जाएगा तो वैसे वैसे आप पीछे की तरफ मूव हो जाओगे यानि कि आपके देखे बोडी में चेंजिस आ रहे हैं और कभी-कभी आप बोर हो जाते तो कभी टेवल पर हाथ रखते हो कभी आप नीचे हाथ रखते हो यानि कि अटेंशन किसी चीज़ पर फोकस करती हैं तो हमारे बोडी में वह से चेंजिस आती हैं हमारी बोडी बार बार अजस्ट होती रहती है तो इसलिए कहा गया है कि अटेंशन में बोडिली अजस्मेंट भी होती है कभी आप हाथ पीछे लेके जाओगे, कभी आप टेबल पे हाथ रखोगे, टीचर अगर क्लास में पीछे की तरफ जा रहा तो आप पीछे की तरफ जाओगे, जो यह चेंज़ हो रहे हैं, वो आपके बोडी अजस्मेंट के लिए हो रहे हैं, next point यहां पे आ रहा है, it has property of fluctuation and shifting, अब इसका क्या मतलब है यहां पे, इसका मतलब होता है कि जब आप किसी चीज़ पर ध्यान दे रहे हो, तो आपके attention में fluctuation होती है, और आपका attention shift भी होता है, तो यह कैसे होता है, fluctuation का यहां पर मतलब होता है, किसी चीज़ पर ध्यान देते हो, तो आपके attention fluctuate होता रहता ह और shift होता है अब कैसे fluctuate होता है और कैसे shift होता है यह हम समझते हैं इसको हम दो तरह से बाटेंगे fluctuation of attention और shifting of attention दोनों को अलग लग करके पड़ेंगे तो माल लीजिए आपका ये एक object है और जब इस object के पर आपका इस पार्ट पर ध्यान जा रहा है कभी आपका इस पार्ट प लोग आप इसको देख रहे हों कभी यहां देख रहे हो तो आपका ये पार्ट क्या कहते है इसको अगर हम कहें धन पर्संजmax part and stimulus one aspect to other aspect बट ढसे दिए स्थे में सेम तो यहां पर हमारा ध्यान से से लेकिन हमारा ध्यान कभी उपर जा रहा है कभी नीचे से कभी दाइं को रहां है लेकिन हमारा सिजम एक ही रहता है तो वह कहलाता है Eyland Soul 누क्षेशन ओफए अटेंशन यहां पर हमारा ऑबजेकित नहीं बदलेगा यहां पर हमारे अब चेक्ट के जो ढगाह। records होते वहां पर अवारा ध्यान जाता है अब मान लिजे कि आपने एक घोड़ा देखा है तो कभी आप घोड़े की पूश को देखोगे कभी आप घोड़े की पैरो को देख रहे हो कभी आप उसके मुझ को देख रहे हो तो इस तरह से आपका ध्यान घोड़े के different different aspect different part पर जा रहा है लेकिन आपने यहाँ पर object या फिर अपने घोड़े को change नहीं कि आप दब से एक ही घोड़े को देखे जा रहे हो तो यह कहलाता है fluctuation of attention तो यह हो गया fluctuation of attention अब हम बात कर लेते हैं किसके बार में हम बात करते है shifting of attention अब shifting का क्या मतलब है कि जब आपने इस object को देखा और फिर इसको देखने के बाद में आपने दूसरे objective पर आपका ध्यान गया तो इसको हम कहते है shifting of attention कि यानि कि हमारा एक attention एक stimulus है दूसरे stimulus पर क्या हो रहा है shift हो रहा है यानि कि pass हो रहा है यहाँ पर हमारा stimulus ही change हो रहा है जैसे कि पहले आपने white गोड़े को देखा फिर आप किसी brown गोड़े को देखती हो तो दोनों से white से आपका जब brown गोड़े पर ध्यान गया तो वहाँ पर कहलाएंगे shifting of attention तो यह होता है shifting और fluctuation दोनों भी difference हमने जान लिया है तो इसमें हम confused नहीं होएंगे एक पर फिर से देख लेते हैं कि जब हमारा shifting होता तो एक object से दूसरे object पर यानि कि एक stimulus से दूसरे stimulus पर attention pass होता है और जब fluctuation होता है तो stimulus सेम रहता है लेकिन part में different different part में हमारा ध्यान जाता रहता है तब यह कहते हैं कि एक stimulus में हम घूमते रहते हैं तो वह होता है fluctuation और जब हम एक stimulus से दूसरे stimulus पर totally चले जाते हैं तो उसे हम कहते हैं shifting तो I think आपको यह point clear हो गया होगा इसक responsiveness तो जब हम किसी चीज पर ध्यान केंद्रित कर पाते हैं तो पहले बात तो हम तयार हैं किसी चीज के ओपर ध्यान देने के लिए यह attention कहता है दूसरा हम किसी चीज को ध्यान से देख रहे हैं तो हम तयार हैं उसके बार में response करने के लिए अब आपने starting में तीन फोल देख आपको white अच्छा लगा, white आपको उन से unique लगा, तो इसी तरह से attention कहता है कि आप attention में readiness involved होती है और उस object के लिए, उस stimulus के लिए आप प्रति क्रियर response देने के लिए भी responsiveness आपके अंदर होती है तो यह यहाँ पर होगी characteristic, कौन कौन से characteristic हमने पढ़ी एक stimulus selective होता है, second इसका span और range limited होती है, third इसमें bodily adjustment होता है, four हमने क्या देखा कि attention में fluctuation भी होती है और shifting भी होती है, five हमने देखा कि इसमे state of readiness और responsiveness होती है अब हम बात कर लेते हैं type of attention के बारे में, तो यहाँ पर मैंने तीन ही type लिए हैं, जो कि mainman होती हैं, तो यह तीनो type क्या हैं यहाँ पर देख लेते हैं first यहाँ पर है voluntary attention, second है non voluntary attention या इसको हम कह सकते habitual attention, third है involuntary attention, तो सबसे पहले हम देखेंगे voluntary attention क्या होता है तो जैसा कि हमने start में बात करी थी कि attention हमारा क्या होता है, selective होता है और वो हम कैसे select करते हैं, अपनी desire के उपर, अपनी need के उपर तो voluntary होता है कि जब आप चाहते हो किसी चीज पर attention करना जब आप कुछ चीज की जरूरत है, कमी है, तो आपकी इच्छा हो जाती है, आपकी desire हो जाती है खुद की इच्छा से, खुज की desire से आप किसी चीज पर ध्यान देते हो, किसी चीज पर focus करते हो, तो वो आपका बनता है voluntary attention जैसे कि आप आप किसी exam की तयारी कर रहे हो, माल लीजी आपने net की तयारी कर रहे हो, या फिर आप c-tet की तयारी कर रहे हो, या किसी भी further tat की तयारी कर रहे हो, तो आपका क्या ध्यान जाता है, जहां जहां पर आपका tat लिखा मिलेगा, c-tet लिखा मिलेगा, netman लिखा मिल true कामर्ड हीम आपने बना लिया है कि हमें ये क्वालिफाइ करना ही तो इस तरह से हम कहते कि वॉलुंटरी अटेंशन हो जाता है कि जहां आप ध्यान के इंद्रेच करना चाहते हो वो होता है वॉलुंटरी अटेंशन में बात कते नॉनॉव有點 अटेंशन हैज़का और इस कहाता तो आपका ध्यान कभी जा रहा था कभी साइकल की हेंडल पे जा रहा था तो कभी हम Co Bakery क कहां कहां गूम रहा है तो स्टार्टिंग में हमरा ध्यान ऐसे बह्तक रहा था या यह जैसरे से मने साइकल सीखी तो हमें आदत होगी हम अच्छा से चला पाते थे वो हमारे habit में आ गया अब हम cycle पे या road पे किसी भी चीज को हम देखें या ना देखें तो हम अच्छे से cycle चला पाते हैं अब हमें handle हम नहीं देखते कि कैसे जारा हमारा ध्यान road पे होता है और हमारा handle बिल्कुल balance रहता है और हमें paddle के हमें habit हो जाती है कि paddle हमारे अपने आप लगते जाते हैं तो इसको कहते है habitual attention कि एक लंबे थोड़े से time करने के बाद में ऐसे चीज़े जो आपके habit में involved हो जाती है तो उसे हम कहते है habitual attention फिर हम बात करते हैं यहाँ पर तो तीसरा point हमारा यहाँ पर है involuntary attention यह एक ऐसा intention है जो voluntary से बिलकुल old होता है जैसा कि नाम से पता चल रहा हमें voluntary attention जिस पे हमारी खुद की desire होती है खुद की मर्जी होती है बर रहा है कि जब हमारा ध्यान ना हो लेकिन फिर भी हमारा ध्यान चला जाता है जैसे कि स्टुमले से थी क्याय कैसे अलग हो रहा है कैसी यो नीक दिख रहा है किसी ने किसी physical characteristics से तो हमारा ध्यान ना चाहते हुए वी चला ही जाता है जैसे आप किसी ground में गए किसी बगीचे में गए तो वहाँ पर बहुत सारे सुन्दर सुन्दर फूल लगे हुए हैं तो एक जगह पर बहुत सारे फूल लगे हुए हैं और थोड़ा दूर चलते तो अ अलग बैठा है उदास बैठा है तो आपका ध्यान उन बच्चों को छोड़के जो खेल रहे हैं आपका ध्यान जाएगा उस अकेले बच्चे की उपर क्यों कि उसमें कुछ युनीकनेस है कुछ ऐसी चीज है जो उसे औरों से अलग कर रही है फिर हम देखते हैं कि बहुत स चाहते हुए भी आपका ध्यान चला जाता है तो उसे हम कहते इन वॉलेंटरी अटेंशन तो यहां पर हमने कितने तरह के अटेंशन पड़े हैं यहां पर हमने टाइप पड़े हैं वॉलेंटरी अटेंशन फिर हमने पड़ा नॉन वॉलेंटरी अटेंशन जिसमें हमारी है बन जाती है, इसको हम habitual attention भी कहते हैं, फिर हमने देखा involuntary attention, तो इस तरह से हमने तीन टाइब के attention पड़े हैं, और उससे पहले हमने देखा था characteristic of attention, जिसमें हमने 5 तरह के attention पड़ी थी, और उससे पहले हमने definition के बारे पड़ा था, और जाना था कि attention क्या होता है, तो आज की व नाम है Help Yourself by Manjeet Kaur, और अगर आप कोई वीडियो अच्छी लगी है, तो प्लीज गाइस आगे से आगे शेर कीजिए, ताकि सबके पास ये वीडियो पहुंचे, और शेर करने में, वीडियो लाइक करने में हमारा कुछ भी नहीं जाता, तो प्लीज क्यों ना ये वीडियो स सबके साथ पहुंचे, सबको इसको फायदा हो, तो मिलते हैं नेक्स लेक्शर में, तब तक लिए गाइस बाबाए, टेक कियर,